जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने खास कार्यक्रम मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA RAJ MISHRA। बात करेंगे कालचक्र की तीसरी राशि मिथुन के बारे में, किस प्रकार व्यतीत होगा december का महीना। इसके राशि स्वामी जो हैं वो बुध माने जाते हैं। हरा रंग इसका बेहतरीन रंग माना जाता है। तो इस बार किस प्रकार की परिस्थिति होगी, आपके खुद के राशि स्वामी जो बुध हैं इस बार वो गोचर करने वाले हैं 9 तारीख तक आपके वृश्चिक राशि के अंतर्गत। 9 तारीख तक जो उनका गोचर होगा वो आपके छठे भाव में होगा। स्टार्टिंग जो रहेगा उसमें सूर्य, मंगल और बुध केतु छठे भाव में गोचर करेंगे और उसके साथ शुक्र जो है वो आपके सातवें भाव में गोचर करेंगे। shani आपके दसम भाव में गोचर करेंगे, बृहस्पति नौवें भाव में गोचर करेंगे, shani आपके क्षमा चाहूंगा अष्टम भाव में गोचर करेंगे, बृहस्पति आपके नौवें भाव में और राहु द्वादश भाव के अंतर्गत गोचर करेंगे। क्या परिस्थितियां आपके साथ रहने वाली हैं? अगर हम बात करें 9 december तक को लेकर के, 9 december तक बनते हुए कार्यों में अड़चने, भाग दौड़ बहुत ज्यादा, स्वास्थ्य में दिक्कतें निश्चित रूप से उत्पन्न होंगी। स्वास्थ्य खराब रहेगा, भाग दौड़ ज्यादा रहेगा, बनते हुए कार्यों में अड़चने उत्पन्न होंगी। ये परिस्थिति आपके साथ 9 december तक रहने वाली है। लेकिन 9 december के बाद जब आपके राशि स्वामी परिवर्तित होकर के सेवंथ हाउस के अंतर्गत आ जाएंगे, ऑलरेडी सेवंथ हाउस में जो शुक्र हैं उनका गोचर हो ही रहा है। खैर शुक्र बहुत जल्दी मकर के अंतर्गत चले जाएंगे, अष्टम भाव में चले जाएंगे, लेकिन राशि स्वामी का सेवंथ हाउस में आकर के राशि अपने राशि को पूरी तरह से दृष्टि देना एक बहुत अनुकूल योग है हमारे लिए। अनुकूल योग इस प्रकार का है कि एक तो स्वास्थ्य जो पहले खराब चल रहा था वो बेहतर हो जाएगा, और जो भाग दौड़ पहले चल रही थी, जो दिक्कतें पहले चल रही थी, उनसे बाहर कैसे निकलना है उसका रास्ता निश्चित रूप से हमें प्राप्त हो जाएगा। जीवन साथी के साथ भी आपके संबंध जो है वो मधुर हो जाएंगे, क्योंकि जीवन साथी का स्वामी जो सेवंथ हाउस का स्वामी बृहस्पति है, ऑलरेडी नाइन्थ हाउस में जा चुका है, भाग्य स्थान में जा चुका है, तो ये आपके लिए एक बेहतर परिस्थितियां हैं, एक अच्छे रिजल्ट लेकर के आने वाला है। तो कहीं ना कहीं जो हम पूरी परिस्थिति को देख पा रहे हैं, बुध का परिवर्तन आपके लिए अच्छा रहे, रहने वाला है। लेकिन उसके साथ अगर हम और ग्रहों पर जाएं, यहां पर स्पेशली हम शुक्र पर जाएंगे और शुक्र को देखेंगे कि शुक्र के पास बहुत इंपॉर्टेंट हाउस है आपकी राशि में। एक तो सेकंड फिफ्थ हाउस उसके पास है जो हमारा करीब करीब ब्रेन होता है, जो हमारे प्रेमी प्रेमिका का भाव होता है, जो हमारे संतान का भाव होता है, जो हमारे एजुकेशन का भाव होता है। ट्वेल्थ हाउस के पास है जो हमारी निद्रा का भाव होता है, जिसमें हम सोते हैं, जो हमारी निद्रा होती है, या हमारा विदेश से संबंधित जो काम है वो ट्वेल्थ हाउस के अंतर्गत आता है। ये प्लैनेट जाकर के अष्टम भाव में जाएगा और अष्टम भाव में ये कब पहुंचेगा? ये पहुंच रहा है हमारा 8 december को। 8 को ये अष्टम भाव में पहुंच जाएगा और अष्टम भाव में गोचर इसका किसके साथ होगा? shani के साथ जाकर के गोचर करेगा।
अष्टम भाव में पंचमेश का जाना निश्चित रूप से नुकसानदायक है। देखिए, एक तो 8 december तक जब तक शुक्र का गोचर आपके सेवंथ हाउस में रहेगा तब तक प्रेमी प्रेमिका की तरफ से प्यार का इजहार हो सकता है। जिन नव दंपत्ति को संतान को लेकर के चिंताएं हैं, उनके संतान का संयोग इससे पहले बनने का पूरी तरह से योग बन रहा है। जिनके विवाह इत्यादि की चर्चा चल रही है वो 8 december से पहले क्लिक होने का जो योग है वो पूरी तरह से तैयार करेगा। ये सब कुछ ओके है। लेकिन जैसे ही ये प्लैनेट एट्थ हाउस के अंतर्गत गोचर करने जाएगा, यहां पर मित्रों की तरफ से सीधे धोखा मिलने वाला है और एजुकेशन में प्रॉब्लम आने वाली है, संतान को लेकर के चिंताएं उत्पन्न करने वाला है। जिनकी प्रेगनेंसी का दूसरा महीना है, क्योंकि फर्स्ट मंथ जो प्रेगनेंसी का है उसको करीब करीब मंगल मैनेज करता है, दूसरा महीना शुक्र के अंतर्गत होता है, तो उनके लिए प्रेगनेंसी को लेकर के खराब खबर ये प्लैनेट उत्पन्न कराने के लिए पूरी तरह से तैयार है। तो शुक्र का जो ये वाला परिवर्तन है उसके साथ नींद इत्यादि आने में दिक्कतें उत्पन्न कर सकता है। तो ये परिस्थितियां करीब करीब आपके साथ पैदा करने वाला है। छठे भाव में सूर्य का गोचर करना, एक तो मंगल भी दूसरा पहले पंचम भाव के अंतर्गत गोचर करेगा, एकादश भाव का स्वामी होकर के 4 तारीख को छठे भाव में जाएगा। सूर्य साथ में गोचर करेगा, बुध भी साथ में गोचर करेगा। छठे भाव में सूर्य और मंगल का गोचर करना, स्पेशली एथलीट इत्यादि है उनका यदि कोई कंपटीशन है तो निश्चित रूप से उसमें सफलता दिलाता है। सूर्य जो आपके वर्कर काम कर रहे हैं आपके अंडर में, उनसे आपको निश्चित ही सपोर्ट दिलाता है और सपोर्ट दिला करके एक बेहतर लाभ प्रोवाइड कराता है। सूर्य सिक्स्थ हाउस में नौकरों से बेहतर रिजल्ट दिलाता है। मंगल भी सिक्स्थ हाउस में अपनी राशि के अंतर्गत गोचर करके आपको कंपटीशन इत्यादि में सफलता दिलाने के लिए तैयार है। खैर, बहुत कुछ ऐसा है जो मैं बात करना चाहता हूं आपके साथ, लेकिन क्योंकि आप जानते हैं कि बहुत सारी चीजें लेकर के आनी होती है, समय बहुत ज्यादा देखना होता है, इसलिए हम बहुत चर्चा नहीं कर पाते हैं। कोई अन्य जानकारी आपको अपने विषय में चाहिए, विस्तार से बात करना चाहते हैं तो प्लीज कॉल करें और अपने विषय में जानकारी प्राप्त करें। चलिए इस कार्यक्रम को यहां पर विराम देता हूं। नए कार्यक्रम के साथ फिर आपके सामने आऊंगा। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।